हेलो दोस्तों, स्वागत है यार एक और नई video में। दोस्तों आज की इस video में आपसे बात करने जा रहा हूं IPL 2022 के इकतालीसवें Match की Prediction के बारे में, जो भारतीय समय अनुसार शाम को साढ़े सात बजे से स्टार्ट होगा। दोस्तों यह Match Delhi Capitals और Kolkata Knight Riders के बीच में 28 अप्रैल 2022 को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। इस video में हम stadium, pitch report, weather, head to head और खिलाड़ियों के प्रदर्शन से इन दोनों टीमों का कंपैरिजन करेंगे। साथ ही में दोस्तों मैं मेरी पर्सनल Prediction भी आपको बताऊंगा और एक फैंटेसी टीम भी आपको दूंगा। दोस्तों बात कर लेते हैं इन दोनों टीमों के बारे में। तो दोस्तों पहले बात करते हैं Delhi Capitals के बारे में। दोस्तों अपना लास्ट Match हार कर आ रहे हैं और दोस्तों इनकी पॉसिबल प्लेइंग 11 टीम है Prithvi Shaw, David Warner, Rishabh Pant, Rovman Powell, Sarfaraz Khan, Lalit Yadav इनके बैट्समैन है। अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर इनके ऑलराउंडर प्लेयर है। मुस्तफिजुर रहमान, खलील अहमद, कुलदीप यादव इनके बॉलर है, जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। दोस्तों अगर बात करें इनके लास्ट Match परफॉर्मेंस के बारे में, दोस्तों पृथ्वी शाह ने सैंतीस रन बनाए थे और दोस्तों डेविड वार्नर ने भी 28 रन की पारी खेली थी। साथ में दोस्तों कप्तान ऋषभ पंत ने चौवालीस रन बनाए थे और दोस्तों रोवमैन पाउल ने Match में इंटरेस्ट जगा दिया था। दोस्तों लास्ट की तीन बॉलों पर तीन छक्के लगा दिए थे और दोस्तों वैसे छत्तीस रन की पारी खेली थी और लास्ट की बॉल पर आउट भी हो गए थे। बाकी दोस्तों बॉलिंग में तो मुस्तफिजुर रहमान ने एक विकेट लिया था और दोस्तों कुछ भी खास परफॉर्मेंस देखने को मिला नहीं था। दोस्तों बात करते हैं इनके opponent team Kolkata Knight Riders के बारे में। दोस्तों अपना लास्ट Match हार कर आ रहे हैं। दोस्तों इनकी पॉसिबल प्लेइंग 11 टीम Venkatesh Iyer, Sam Billings, Sunil Narine, Shreyas Iyer, Nitish Rana इनके बैट्समैन है। रिंकू सिंह, आंद्रे रसेल इनके ऑलराउंडर प्लेयर है। साउदी शिवम मावी, उमेश यादव, वरुण चक्रवर्ती इनके बॉलर है, जो दोस्तों काफी मजबूत स्थिति में है। दोस्तों अगर बात करें इनके लास्ट Match परफॉर्मेंस के बारे में, दोस्तों उस आंद्रे रसेल ने बढ़िया पारी खेली थी। साथ में दोस्तों आंद्रे रसेल ने बढ़िया बॉलिंग भी की थी। दोस्तों आंद्रे रसेल ने लास्ट के ओवर में चार विकेट निकाले थे और दोस्तों बढ़िया परफॉर्मेंस किया था। बाकी दोस्तों अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में टोटल ओवरऑल तीस Match खेले गए हैं, जिनमें से दोस्तों Delhi Capitals ने चौदह मैचों में जीत दर्ज की है, जबकि दोस्तों सोलह मैचों में Kolkata Knight Riders ने जीत दर्ज की। और दोस्तों Delhi Capitals का दो सौ अट्ठाईस रन का हाईएस्ट स्कोर है Kolkata Knight Riders के खिलाफ, जबकि दोस्तों Kolkata Knight Riders का दो सौ दस रन का हाईएस्ट स्कोर है Delhi Capitals के खिलाफ। दोस्तों Delhi Capitals का अट्ठानवे रन का लोवेस्ट स्कोर है Kolkata Knight Riders के खिलाफ, जबकि दोस्तों Kolkata Knight Riders का सत्तानवे रन का लोवेस्ट स्कोर है Delhi Capitals के खिलाफ। दोस्तों Delhi Capitals ने चौदह में से छह Match पहले बैटिंग करते हुए जीते हैं, जबकि दोस्तों आठ मैचों में बाद में बैटिंग करते हुए जीत दर्ज की। और दोस्तों Kolkata Knight Riders ने सोलह में से सात Match पहले बैटिंग करते हुए जीते हैं, जबकि दोस्तों नौ मैचों में बाद में बैटिंग करते हुए इन्होंने जीत दर्ज की है।
दोस्तों Kolkata Knight Riders अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से चार मैचों में हार करा रहे हैं, जो भी दोस्तों कंटिन्यू, और एक मैच में जीत करा रहे हैं। और दोस्तों Delhi Capitals अपने खेले गए लास्ट पांच मैचों में से दो मैचों में जीत करा रहे हैं और दोस्तों तीन मैचों में हार करा रहे हैं। और दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए लास्ट दस मैचों में से दोनों टीमों ने पांच पांच मैचों में जीत दर्ज की है। अगर बात करें इनके लास्ट पांच मैचों के बारे में तो तीन मैचों को Delhi Capitals ने जीते हैं, जबकि दोस्तों दो मैचों में Kolkata Knight Riders ने जीत दर्ज की है। और दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट ईयर तीन मैच खेले गए थे, जिनमें से दोस्तों दो मैचों में Kolkata Knight Riders ने जीत दर्ज की थी और एक मैच में Delhi Capitals ने जीत दर्ज की थी। इन दोनों टीमों के बीच में इस सीजन में भी एक मैच पहले हो चुका है, जिसमें दोस्तों Delhi Capitals ने जीत दर्ज की थी। दोस्तों देखो यार, यहां तक वीडियो अच्छी लगी ना यार तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। साथ ही में दोस्तों बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, जिससे दोस्तों हम जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आएगा। और दोस्तों टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं इंडिया की बिगेस्ट वेबसाइट रेडियन्ना के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आप डेढ़ सौ प्लस गेम खेल सकते हो। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आपको पंद्रह प्लस वेबसाइट मिलेगी। और दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन में भी ज्यादा झंझट की जरूरत नहीं है। दोस्तों यहाँ पर आप ओनली हंड्रेड रुपीज से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आप ट्वेंटी फोर आवर यानी कि दोस्तों किसी भी टाइम पर विथड्रॉल कर सकते हो। तो दोस्तों लिंक और नंबर मैंने आपको नीचे दिया है, जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी दोस्तों इस बात का ध्यान रखना यार, इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से खेले और अपने जोखिम पर खेले। दोस्तों यह मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बाद में खेलने वाली टीम के जीतने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी तक टोटल ओवरऑल बानवे मैच खेले गए, जिनमें से दोस्तों पहले बैटिंग करने वाली टीम ने पैंतालीस मैच जीते हैं, जबकि दोस्तों बाद में बैटिंग करने वाली टीम ने यहाँ पर सैंतालीस मैचों में जीत दर्ज की है। और दोस्तों यहाँ पर एक भी मैच टाई नहीं हुआ। दोस्तों का एवरेज स्कोर एक सौ अड़सठ रन का है, जबकि दोस्तों यहाँ का हाईएस्ट स्कोर दो सौ पैंतीस रन पर एक विकेट का और दोस्तों यहाँ का लोएस्ट स्कोर सड़सठ रन पर दस विकेट का है। दोस्तों यहाँ का स्कोर पैटर्न है एक सौ पचास के नीचे तेईस बार, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में दोस्तों यहाँ पर इक्कीस बार स्कोर रहा है, जबकि दोस्तों एक सौ सत्तर से एक सौ निवासी के बीच में भी यहाँ पर बत्तीस बार स्कोर गया है। और दोस्तों एक सौ नब्बे प्लस यहाँ पर सोलह बार स्कोर रह चुका है। दोस्तों यहाँ पर फास्ट बॉलरों को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलता है। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करेगी। दोस्तों यहाँ पर मीडियम साइज का ग्राउंड है, इसलिए दोस्तों दोनों टीमें काफी मजबूत स्थिति में नजर भी आ रही है। और दोस्तों दोनों टीमों को देखकर यह भी लग रहा है कि दोस्तों बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग मैच होगा। तो दोस्तों आपकी फैंटेसी टीम में आपको बल्लेबाज ज्यादा रखने हैं। बाकी दोस्तों मेरे से फैंटेसी टीम लेना चाहते हो तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों वहां पर मैं आपको ठोस होने के बाद में फैंटेसी टीम देता हूं। साथ ही में दोस्तों वहां पर मैं आपको क्रिकेट से रिलेटेड प्रत्येक अपडेट देता रहता हूं। और दोस्तों एक बात और, वहीं पर मैं आपको ठोस Prediction देता हूं। तो दोस्तों लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लेना। दोस्तों बात करते हैं यार Match Prediction के बारे में।
दोस्तों आपको पता है यार इन दोनों टीमों का परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, दोनों टीमें काफी मजबूत स्थिति में नजर आ रहे हैं। अगर दोस्तों बात की जाए गूगल की Prediction के बारे में तो दोस्तों गूगल की Prediction के अनुसार बावन परसेंट इस Match को Delhi Capitals जीत सकती है, जबकि दोस्तों 48 परसेंट इस Match को Kolkata Knight Riders जीत सकती है। लेकिन दोस्तों अगर बात की जाए मेरी पर्सनल Prediction के बारे में तो दोस्तों मेरी पर्सनल Prediction के अनुसार इस Match को Kolkata Knight Riders ही जीत सकती है। दोस्तों आप आपकी पर्सनल Prediction मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। और दोस्तों आपको पता ही यार क्रिकेट एक अनिश्चितता का खेल है, यहाँ पर कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो किसी चीज की कोई गारंटी नहीं है। साथ में दोस्तों अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लेना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी दोस्तों हम आपसे मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।